सेसपी किसार आज मैं आपके साथ जो रीस्पी शेयर कर रही हूनप सिर्ण एक क्रिश जाती हैं तो उसका हम ऐसे आपके ऊस बनाते, पॉलाव बनाते ल क्षी तो इसके का यहार Mill Smuts अछी करेंगे तो यह ऐसे बनाएंगे तो यह आपकी उस भी हो जाएंगे और आपको टेस्ट में बहुत लगेंगे तो यह मेरे पास यह दिखिए मेरे एक कप के क्रीब है प्लाव बचा था चने की डाल का प्लाव इसमें नामक बगारा भी डला हुआ है और इसके लिए हम लेंगे यह कप यह ले लिया और आदा कप से थोड़ी सी काम सूझी लेंगे जयानि कि दो बड़े चममा चाप ले सकते हैं सर्विंग स्पून आते हैं और दो ही हम एक टेबल स्पून बढ़े वाले बेशन लेंगे और आदा कप हम देहि लेंगे और एक टेबल स्पून हम ग्योंग का आटा अगर हमें लगे की फोड़ा डील है तो हम ग्योंग का आटा भी डाल सकते हैं इसे बाइंडि आएगी इसे सूजी से क्रिस्पिनस आएगा तो सबसे बहले हम क्या कहें हम ग्योंग से जाज यार ले लिए हम गिसमी जो हमारे पास लाफ्ट और राइस बचा हो और डाले इसमी डाल देते हैं सूजी जाल देते हैं बेस साथ यह थोड़ा साध रखो और हरी मिर्चे अगर आप ना मिलाना चाहें तो सूजी एक चम्मच और डाल सकते हैं मुझी हमारे पास आदा चप दही है यह भी डाल देते हैं अगर हमें लगे यह टाइट हो गया तो हमें इसमें पानी मिक्स कर सकते हैं अब मैं इसको मिक्सी में चलाऊंगी जाने कि ब्लाइंड करूंगी और थोड़ा साम आदा चम्मच नमक भी डाल देते हैं तो मैं इसको ब्लाइंड करके लागें देखिए मैंने राइस और सुची बेसन और थोड़ा साट्रा डालके अद्रक और हरीमीड डालके इसको पीस लिए एक मिनट लिए ग्राइंड कर लिए ऐसा अब यह थोड़ा सा में टाइट लग रहा है तो हम इसमें एक चम्मच जा एक कर्षी बर के पानी डालेंगे अगर आपसे ना पीसे तो आप पानी स्टैंबीड मिला सकते हैं दिखिए हमारे यह थोड़ा सा गाड़ा लग रहा है तो दोसे के लिए था हम थोड़ा से इसमें पानी डाल देते हैं एक बड़ा टेबल स्पून भरके हम इसमें पानी डालेंगे अब हम इसको बनाना शुरू करते हैं यह दिखिए बिलकुल गाड़ा इससे दोसे आता है इसलिए कलर ऐसा है अगर आपके पास उबले प्लेन चावल होंगे जब वाइट होंगे तो वह आपको वाइट दिखेगा अब हम इसको कोई रेस्ट देने की जूरत नहीं है कोई इसमें मिठा सुठा नहीं डालेगे बस जस्ट इसको हम तवे में नौस्टिक में बना लेते हैं हम एक पिसमें चीला ही बोल सकते हैं इसको और यह थोरसा पानी इसको पहुंचती है पानी से अब आप चाहें कितना भी साई छोटा बड़ा कुछ भी चीज़ करा सकते हैं मैं थोड़ी से मेधियम ताइस के बनाओंगी तो यह से हम 200 अखीला से लाते हैं तो यह से रखेंगे भी आपने पहले सेम पेस को गरम करकी इस पर डाना अब हमने थोड़ी सी गयास को सिम से थोड़ा सर्यादा बढा दिये तो आप यह दिखिए हम आपको पता चलना शुरू जाए यह पक्ना शुरू होगे तो आम एक एकटर जोट में थोड़ा से साब तीरे साइडों में लगा देंगे अब इसको दीरे दीरे यह दिखिए अ ऐक ऊटना शुरू हो जाएगा पिर हम नहीं आठा बेखन डाला तो इससे बाइलिंग हो जाती है अब इसको थोड़ा सा लाल होड़े देते हैं फिर मैं आपको बताती है इसको पॉले देख सकते हैं इतना अच्छा बना है फिर हम ने आश इसको छेंपने करती है तेज आउंच में करेंगे तो यह चेपत की सकता और बने का बिरी जी इसको हम थोड़ा सा तेल की यादा नहीं लगा ना जस्ट थोड़े सी ड्रॉप्स डाले अब इसको हम पखने देते हैं फिर मैं आपको ने फोल्ड कर दिये अब हम इसको उतार लेते हैं इसी बगार में पानी डालेंगे और थोड़ा से याँ इसको हम ने सीम पर ही रखा हुआ अब हम इसमे अपने बैटर दाल रहें अगर बनाती तेम आपको लगे थोड़ा दा रहा है तो आप इसको पतला भी दा सकते हैं पानी जालेंगे अगर धिला हो जाए तो आप देशन जाता मिक्स कर कटे उसको इसको एकदम आना निए जर si eight minutes इको आएड एक पकने दे रीक से छिम पर फिर इसको आप तरते ये बैटर रिकने दे इसको आपकने देते हैं एक मिनिट हम ने इसको पका लिया है, जिमते, अब हम थोड़े सा इसमें तेल डालेंगे, साइड होगे, वो थोड़ा सुख पटा दिए, वो थोड़ी सी ग्यास को तीज करेंगे, यह लिखे, अपने आप इसमें शुरू हो जाता है, अजर ठीक पट जाए इसमें, इसको भी हम 30 सिकीड तक वहर बटाते हैं, फिर इसको टर्न आवर करेंगे, अब हम इसको पाईद हो दिया, अब इसको भी हम सेट लिया है, आप इसको चटनी से, आलू की, सुखी सब्जी से, किसी के साथ भी सरुखर करते हैं, यह तोमाटो कैचर को जाए के साथ भी इसको त़र कर स अब बनाने में फ़ोरी सी मुश्कल होती है, तो अपने आप बन जाते हैं अच्छे अब मारा होट हो जाते हैं अब मैं दुसरे बना लेती है यह हमारे चीले बन कर तयार है लएफट और राइस के और यह बड़े डिलिशयस और बड़े टेस्टी होगे आप इसके जूर ट्राइ कीजिए अगर आपके चावल बच जाते हैं तो इसमें थोड़ा सा सूजी बीसन और ये डालिए और बनाइए तो बड़ी इसली बन जाएंगे ये चीला है किसम से दोसा नहीं कह सकते हैं चीला तो है लेकिं ये जो दोसे में मसाला अलू डालते हैं उसके साथ सरव कर रही हो आप जटनी से मिकर सकते हैं और टोमाटो सास के साथ मिकर सकते हैं तो बनाइए खाईए अगर मेरे रैस्पी बिसांद आती तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए